तो अगली खबर भुरकुंडा से, जहां बिजली जाने की समस्या तो कभी जनरेटर के खराब होने की समस्या के बाद भुरकुंडा एकेसी हॉस्पिटल में ठप होने वाली व्यवस्थाओं और गर्मियों में मरीजों को होने वाली परेशानी से अब राहत मिलने की उम्मीद है। इसके लिए बरका सयाल भुरकुंडा हॉस्पिटल में अब सूर्य की प्रकाश से बिजली बहाल होगी। अट्ठासी केवी सौर की नई व्यवस्था के तहत हॉस्पिटल में सोलर पावर ग्रिड सिस्टम लगाया जा रहा है। इससे न केवल अस्पताल में बिजली संकट दूर होगी, बल्कि सी सी एल को प्रतिवर्ष बिजली खर्च पर होने वाली लाखों रुपयों की राशि भी बच जाएगी। बिजली गुल होने पर अस्पताल में व्यवस्थाएं प्रभावित हो जाती हैं। गर्मियों में बिजली की आंख मिचौली और लोड शेडिंग होने से जनरेटर भी हांफने लगते हैं, जिससे लैब, एक्सरे, सोनोग्राफी सहित अन्य जांचें ठप हो जाती हैं। रोगी और परिजन गर्मी से बेहाल हो जाते हैं। इसके अलावा सी सी एल द्वारा अन्य जगहों पर भी सोलर एनर्जी स्थापित किया जा रहा है, जिनमें बिरसा परियोजना, Urimari regional workshop, Barkakana, D A V Urimari hospital आदि जगहों पर तीन सौ अठहत्तर के वी ए का सोलर एनर्जी स्थापित किया जा रहा है, जिसकी लागत डेढ़ करोड़ रुपए खर्च किए जा रहे हैं।
ए के सी हॉस्पिटल भुरकुंडा में सोलर सिस्टम लग रहा है। ये करीब अस्सी किलोवाट का है। इससे हम लोगों को यही फायदा होगा कि दिन में सोलर से बिजली सप्लाई होगा और रात में जो अपना जो जनरेटर सिस्टम है वही चालू रहेगा।
ये बहुत बड़ा फायदा है।
हाँ, दिन दिन में जब तक सूरज की रोशनी रहेगी तब तक हम लोग को जो बिजली सप्लाई लेना पड़ता था वो पैसा का बचत होगा।
हम मौजूद है भुरकुंडा के सी सी एल के अस्पताल में, जो बरका शहर का सबसे बड़ा अस्पताल है। और इस अस्पताल में खासियत क्या है यह भी बतलाएंगे। आज भुरकुंडा अस्पताल का अपना बिजली यानी कि सौर ऊर्जा, जहां पर करोड़ रुपए की लागत से सौर ऊर्जा का ये बिजली का उत्पादन जो है इसी अस्पताल के छत पर बैठाया गया है, जिसका हमने कैमरे में कैद किया है सारा विजुअल को। आ, हमारे साथ भुरकुंडा पंचायत के मुखिया अजय जी है, इनके पंचायत क्षेत्र में यह अस्पताल है। सबसे बड़ा बात है कि यहाँ के मरीज को बहुत बड़ा अब राहत के सांस लेगी। कारण क्या है कि अब बिजली नहीं कटेगी, किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि भुरकुंडा अस्पताल का अपना बिजली हो चुका है, अपना सारी व्यवस्था हो चुकी है। अब बस कुछ ही जब भी हो उद्घाटन का समय अब बाकी है, जब सी सी एल के अधिकारी उद्घाटन करें। लेकिन हमारे साथ भुरकुंडा पंचायत के मुखिया ही है। मुखिया जी, यह बिजली जो सौर ऊर्जा आया है, इससे क्या लग रही है?
जैसे भुरकुंडा पंचायत क्षेत्र अंतर्गत जो सी सी एल हॉस्पिटल प्रकाश साल का जो भुरकुंडा ए के सी हॉस्पिटल है, उसमें सौर ऊर्जा से संचालित जो बिजली का सुविधा दी गई है, उसमें सी सी एल महाप्रबंधक को और जिला प्रशासन को बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हुए हम आभार व्यक्त करते हैं। एवं क्षेत्र के जितने भी मरीज हैं, पेशेंट है, डॉक्टर है, नर्स हैं, सभी लोग को सुविधा उपलब्ध कराई गई, इसके लिए भी बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हैं। अब मरीजों को ना बिजली का ऐसी में नहीं रहना होगा, अंधेरा में नहीं रहना होगा और एनी टाइम चौबीसों घंटा बिजली मुहैया है, इसके लिए सभी सुविधा उपलब्ध रहेगी हॉस्पिटल में।
ये आपके पंचायत क्षेत्र में आता है, ये, ये अस्पताल का जो बड़का सरकार है, कहाँ कहाँ से लोग आते हैं यहाँ?
बरका सियाल क्षेत्र जो एकेसी हॉस्पिटल भुरकुंडा में कोलांचल क्षेत्र के चारों तरफ का लोग पेशेंट आते हैं। कहीं भी घटना दुर्घटना या थोड़ा सा तबीयत खराब बीमारी जो है, गरीब से लेकर अमीर सभी लोग फर्स्ट ट्रीटमेंट के लिए भुरकुंडा एकेसी हॉस्पिटल पहुंचते हैं।
ये किस प्रोजेक्ट में ये अस्पताल है?
इस सीसीएल बरका सियाल क्षेत्र अंतर्गत भुरकुंडा एकेसी हॉस्पिटल है।
कैसा खुशी महसूस कर रहे हैं जो सीसीएल द्वारा?
बहुत ही कोलांचल क्षेत्र के लिए हम लोग के लिए बहुत ही सौभाग्य की बात है कि अब हमारे क्षेत्र में भुरकुंडा एकेसी हॉस्पिटल में बिजली की कमी महसूस नहीं होगी। चौबीसों घंटा बिजली रहे या ना रहे, सोलर ऊर्जा जो संचालित हुई है इससे चौबीसों घंटा बिजली यहाँ मुहैया उपलब्ध रहेगा हॉस्पिटल में।
जैसे बात मुखिया है, पहले था कि बिजली नहीं, जब इसका प्लान का बिठाया गया था तो उसमें समस्या आती हो कि बिजली नहीं है, बहुत सा फोन आता होगा आपको भी आता होगा।
उस समय बहुत बहुत सा समस्या उसमें होती थी कि बिजली अंधड़ धुकड़ तूफान बरसात के मौसम में बिजली के तार या माइंस का कहीं भी तार का बड़ा अथी होता था, उसके चलते बिजली विलम्ब होती थी, जिसके लेकर सीसीएल द्वारा लाइन मुहैया कराया जाता था और जो भी मशीन वाला चीज़ जो है वो ऑफ हो जाता था। लेकिन अब जो है सौर ऊर्जा आने से क्या है कि कोई भी मशीन ऑफ नहीं रहेगी और सारा मशीन और सारा तंत्र काम करते रहेगा और पूरा सीसीएल एकेसी हॉस्पिटल चकाचौंध रहेगा बिजली से।
जी, हम भुरकुंडा में मौजूद है। आप देख सकते हैं सीसीएल का अपना जो प्लांट जो बैठा गया है पावर का, उसका बिजली से यह भुरकुंडा का अस्पताल जगमग है। जहां पर भुरकुंडा अस्पताल में जनरेटर भी था, लेकिन अब तेल की बचत होगी, सारा बचत होगी। अब भुरकुंडा अस्पताल का अपना बिजली से भुरकुंडा अस्पताल को चलाया जा रहा है। बस उद्घाटन समय है, उद्घाटन कब होगी, सीसीएल के अधिकारी कब इसका तिथि घोषणा करते हैं, यह भी देखना बाकी है। लेकिन आज भुरकुंडा अस्पताल में यह सौर ऊर्जा जो अपना सौर ऊर्जा हो जाने से आज मरीज को बहुत बड़ा राहत मिली है। जो बरका सियाल, जो रामगढ़ जिला के बरका सियाल का सबसे बड़ा अस्पताल है, और बरका सियाल का पहला ये, यह ये सफलता मिली है, जहां भुरकुंडा का एकेसी हॉस्पिटल का सबसे बड़ी सफलता मिली है। लेकिन अब देखना कि अधिकारी और इसको बेहतर और कैसे बनाते हैं, यह अब देखना कि बाकी है, क्योंकि यह भुरकुंडा जो अस्पताल है यह पतरातू प्रखंड का सबसे बड़ा हृदय स्थल माना जाता है अस्पताल है, जो रामगढ़ जिला का सबसे भव्य रूप में माना जाता है। और यह अंग्रेज जमाने का बिल्डिंग है, लेकिन आज सौ साल अंग्रेज यह सौ साल का यह पूरा होने रहा है यह भुरकुंडा अस्पताल। लेकिन सौ साल का लाइफ में सीसीएल का जब से गठन हुआ है तो आज सीसीएल ने एक अस्पताल में एक अच्छा ऊर्जा को दिया है, जहां पर अपना बिजली स्वयं बनाया गया है। मुखिया जी, एक और बात है, सौ साल पूरा होने जा रहा है और सीसीएल का एक बहुत बड़ा उपलब्धियां मिली है बिजली का, और इससे बहुत मरीज को जानकारी नहीं है कि बिजली का व्यवस्था की गई है, कैसे संदेश जाएगी?
सीसीएल क्या करना चाहिए?
संदेश सीसीएल को क्या मैंने कि देखिए, डोर टू डोर तो प्रचार करने की आवश्यकता है नहीं। जो भी हॉस्पिटल की सुविधा जो हमारे हॉस्पिटल में भुरकुंडा एक हॉस्पिटल में सुविधा जो मिल रही है सीसीएल प्रबंधन के ओर से या भुरकुंडा प्रशासन की ओर से, भुरकुंडा जो टीम है, डॉक्टर टीम है, नर्स टीम है, पूरे स्टाफ के तौर से जो सुविधा दी जा रही है वो प्रचार करने की आवश्यकता नहीं। लोग खुद ब खुद लोग यहाँ पे भुरकुंडा क्षेत्र में, कोयलांचल में कभी भी घटना दुर्घटना कभी भी ऐसा महसूस होने से हॉस्पिटल आने से लोग यहाँ सुविधा देखेंगे और खुद चर्चा करेंगे और लोगों तक मैसेज पहुँच जाएगी।
इन्होंने बेहतर बात कही कि खुद ही चर्चा मजदूर ही खुद करेंगे जो लोग आते हैं, लेकिन आज भुरकुंडा अस्पताल को बहुत बड़ा उपलब्धियां मिली है। अब देखना कि सीसीएल प्रबंधक इसको और बेहतर कैसे करती है, किस प्रकार से और व्यवस्था को सुधारती है या नया टेक्निकल लाती है सीसीएल, यह बहुत बड़ा उपलब्धियां है। फिलहाल raftaar media के गुड्डू पांडे, रामगढ़ बरकसिया।
तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। बने रहिए raftaar media के साथ।